नमस्कार स्वागते आप सभी का मैं हूँ आपके साथ बबली शेरमार राज्य मंत्री करड़ देव कामबोज की अध्यक्ष्टा में जिला लोग संपर्क और कष्ट निवारन समीती की मासिक बैठक संपन हुई जिसमें राज्य मंत्री ने दर्जनों लोगों की शिकायतों का मौके पर ही समाधान किया कामबोज ने कहाए कि दिवारन कॉपरिटिव सर्विस सोसाइटी सहित कई अन्य सोसाइटियों के सदसे आमसभा में सर्बसम्मती से बनाए थी लेकिन चुनाव के जर्नल मैनेज़ों क गयर कानूनी तरीके से वोट काटने के मामले में उप्ररजिस्टा सहकारी समीतियों की कारवाई पर संधे व्यक्त किया जा रहा है। इसलिए इस मामले की निस्पक्ष जांच के लिए उपरेजिस्टार कॉपरेटिटिव सोसाइटी और कुष्ट निवारन समीती के दो सदर्सों के नितरतों में कमेटी की घठित करने के आदेश दिये हैं। और इस कमेटी को 15 दिन के अंदर जांच रिपोर्ट सौपने का समय दिया। और कुछ निवारन समीती के सदर्स्या और कुछ अदिकारी को लगा करके उनमें हमने इंक्वारी मार की और कुछ कम्प्लेंट ऐसी थी जो जिनका समय दानों निकल गया है। आयोक के सदर से तेलू राम जांगरा ने भी बताया कि जिला बनाओ संगर समीती पिछले पास सालों से संगर्स कर रही है। इनका मांग कॉंग्रेस पार्टी समर्थन करती है क्योंकि हासी हर्याना की सबसे बड़ी तहसील है। हम जो जिला बनाओ संगर समीती है उसको ये समर्थन देते हैं कि भारतिय जनता पार्टी अगर हासी को जिला गोशित कर देती है तो इसमें कोई दोर आये नहीं कि आने वाड़ा इलेक्शन में हम आँख मीच के बारतिय जनता पार्टी का समर्थन करेंगे वोट भी देंगे सपोर्ट भी करेंगे और अगर समर्थन हम देते हैं तो हम प्रिंसीपल तो हैं साथ में हम बच्चों को भी ये सिख्षा देंगे कि प्यारे बच्चों आप इसको जिला बनाने के लिए अपने माबाप को भी समझाओ ताकि आने वाले टेम में हमारे यार्जिला बनने के बाद कॉलेज, यूनस्टी और ऐसी सस्ताइब बन जाएं आपको बाहार ना जाना पड़े आज मैंने पार्टी की तरफ से कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से बाही रामनिवास पोजी जो जिला संगर्शिमिती के अद्ध्यक्षा उनको पूरी संगर्शिमिती को समर्थन तन्मन धन से दिया है मैं इनके साथ कंदे से कंदा मिलाके और इनके साथ जिला बनाओ संगर्शिमिती के साथ जब भी इनको जूरूरत होगी मैं इनको समर्थन दूँगा नमबर एक बाद आज भाई फोजी साब इतने संगर्ष से लगे हुए हैं हासी में जो रिवेन्यू का जो नुक्सान हो रहा है उसके लिए लगे हुए हैं मैंने पहले भी बताया कि जो रिवेन्यू आता था बास से नारनों से और खेडी जालब से वो रिवेन्यू वहां के में आना होता है वो जिले हिसार में चला जाता है वो हासी में नहीं आ पाता हासी में उसका नुक्सान हो रहा है किस परकार का नुक्सान है वो मैं बता रहा हूं आपको एक तो जो लोग वहां से आते थे यहां से अपना श्याम का रोजमर्णा का समान वेपारियों से हर्याना और करना समान लेते थे लोडिंग होता था उन मजदूरों का भी नुकसान विपारियों का भी और किसानों का सब का नुकसान हो रहा है दूसरी बात थोड़े दिन के बाद जब नार्णों जैसे तसील बन गई वहां पे जज बैठन लग जाएंगे तसील दार वहां आते हैं वह हमें पाइदा हो रहा है उसका नुकसान हो रहो नहीं लग जाएगा वह में बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है अनाज मंडी नार्णों में हर्याना व्यापार संगटन प्रिभारी और राज्यस अबासवांसद डक्टर सुसिल गुपता ने व्यापारियों को स समस्या सुरक्षा संबंदी है व्यापारियों के साथ सरकार गलत कर रही है सरकार मौन बैठी है व्यापारियों की कोई सुरक्षा नहीं है देश पर देश में बेरोजगारी चारों तरफ फैल रही है और अगर हम बिजली की बात करें वह हलका नानों में आदा दिन बिजली कह था कि किसान आर्ठीयों का ATM काड है और आजinde का अर्थिंटों यह सब कि सरकार दिल्ली के अंदर अर्विंड के जुरिवाल जी खुद हर मन्डी के अंदर गए न कि नहीं हर्मार्किट के आधमे घप आ हर साल मने टेक्स में पीक मीडा किया और अब हमने के वह वहाँ site कि कोई कोई अधिकारी किसी भी किसम से दुकनदार के दुकान पर जाके उसको परिशान ना कर सके उसे पैसे न उगा सके इसी परकार किसानों के लिए हमने दिल्ली के अंदर 50,000 रपय पर्दिय परथी फसल खराबी कम पर्देटा किया ईंदूस्तान के अंदर सबसे ज्यादा है हम दिल्ली के अंदर किसान की जमीन को परती एकर परती वर्स एक लाक रुपे साल के साब से किराया पे लेके उस पे सोलर बिजली पैदा करेंगे एक तिहाई जमीन ऊपर से कवर होगी ताकि नीचे दूप और पानी आता रहे किसान उस जमीन पर खेती करता रहा है उस खेती में जो बिजिली लगेगी उसको मुफ्त देंगे और उस बिजिली की दोर पे उनट हमारे पास कोस्ट आएगी सारे दिल्ली को वो देंगे और किसान की हमदनी बढ़ेगी मैं कहता हूँ यह सारी योजनाई हर्याना के अंदर भी लागू हो सकती ह अगर खट्ट सरकार की नियत ठीक हो मोधी सरकार की नियत ठीक हो तो वो आंदोलन को तेज करने के लिए मजबूर होंगे इस दोरान उनने वित्यमंत्री केप्टन अभी मन्यू के नाम एक ग्यापन सौपा हर्याना के सरकारी स्कूलों में अपनी सेवाई दे रहे करीब 14,000 गैस टीचर एक वार फिर आंदोलन की रहा पकट रहे हैं नियमित करने की मांग को लेकर गैस टीचरों ने सभी 90 विधाया को कोग्यापन सौपा पिछले 13 सालों से हर्याना के करीब 14,000 गैस टीचर नियमित करने की मांग कर रहे हैं हर्याना के तकरीबन 14,000 गैस टीचर पिछले 13 सालों से सरकारी स्कूलों में अपनी सेवाई दे रहे हैं और विधान सभा चुनाव से पहले सरकार के बड़े से बड़े नेता ने वाइदा किया था की बिजेपी की सरकार बनते ही पहली कلم से सभी गैस टीचरों को निमीत किया जाएगा लेकिन बड़े सरम की बात है बड़े दुख की बात है च्यार साल का समय बीच जाने के बावजूद भी गैस टीचरों को नीमित करना तो दूर की बात समान काम समान वेतन तक नहीं दिया है आज आती थी आपकों ने नार्वल ग्रोप में इकठे होकर कैप्टिन अभी बन्यू के माजम से मुख्य मंतरी जी के नाम ग्यापन सोपा है तेरा सालों से काम करे गैस टीचर बहुत ऐसी रुष्टा की बावना से पिडित हैं इलेक्शन होने से पहले सरकार ने हमसे वादा किया था और आज की वर्ट मान सिक्षा मंतरी ने भी यह कहा था कि उनको पहली करम से नीमित करेंगे ज़ब हमारी सरकार आएगी आज सरकार को आए हुए चार साल हो चुके हैं जिस स्थिति में आज से हम 13 सार पहले अज भी उस स्थिति में है इसलिए हमारे सरकार से विन्डबर निमेजन है और उन्से हमारी मांग ये है कि हम को पोलिशी मना कर न्एमित किया जाए और गेस टीचर को जिला मुख्याले बनाई जाने की मांग को लेकर महिंद्रकर सम्मान संग और समीती ने पिछले 28 दिन से अनिश्यत काली नधना दिया हुआ है तो इस तारीकों नारणोर कोरिय वास में रैली में मुख्यमंत्री से मिलकर अपनी मांग पत्र सौपने गए थी जिसमें प्रशासन ने उनको न मिलने देने और उनके साथ किये गए अभद्र भ्यवार के बाद उन्होंने निर्ने लिया है कि वे अपनी शेत्र की इस महत्पूर्ण मांग के लिए आमरण अंसन करेंगे और उन्होंने अगले दिन 24 तारीक से अंसन शुरुक हुआ हुआ है जिसमें उन्होंने जल भी त्याक किया हुआ था उन्होंने कहा था कि इसमें चाहे जो भी परणाम हो वे अपने आखरी सांसता कपनी इस शेत्र की लड़ाई को लड़ेंगे और मांग को मनवा कर ही दम लेंगे जो कि कल से अंशुरुकारी परधान राजवीर की तबियत बिकड़ी हुई थी आज डक्टर ने उनकी जांच करके उनकी हालत नाजुक पताई थी जिस पर परशासन के जरिये संगान लेते हुए एडी सी महाविर परशाद धरने पर पहुँचे और उन्हें अंस्वासन कारी राजवीर से बात करके उन्हें अश्वासन देके रहे उनका अंस्वाप्र करवाया वाकिन कि इंस प्राइब सम्कराइब düşünूँ संगर्समितिरे की जो मुखहएड घूला मुख्छाले सिथि राधिक कें उसके यूद आज्वेह ग्यापन दिया झाल्यूम्न इसके अलावा ग्यापन के लावा बिज़याया है is our carbon के बाधिorkन की लिए लोगों में काफी इसके लिए रोश है कि मुख्राइशिप किया जाए जो आमिलन उसल बैठे ते राजबिर जी उन्होंने अपना अमिलन उसल दोड़ दिया है तो आपने जो पीशेस आसवासन क्या दिया उनको पीशेस आसवासन सिर्फ यह हम ग्यापन तो उच्छी तमाद हम से सरकार को भुजवा देंगे और सरकार को अपनी तरफ से भी अवगत करवाएंगे जन भाउनाओं से दूसरा जो है यहां स्टीम का इन्होंने डिमांड रखी के छुट्टी पर रहते हैं एडिशनल चार्ज है सरकार से यह भी अन्रोद किया जाएगा उनका अडिशनल आज भी आई है तो आज भी आई है तो आज भी आई है यह बीजो रहा है 181 एक टेशन्ट के आलत नाज जुप होई रहे है कल से को कि इन्होंने कुछ भी पानी पाना लीकिट पुछ दिलिया अब तक तो इनको फिजीशन को अधिन को तेंडर केर रखना पड़ेगा इनको आज है तो मैं आपका पत्र है आपकी जो मांग है तो मैं सरकार तक पूंचाओंगा और सरकार जिला मुख्याले की बात है जैसे मेरे सब साथियों ने बता है कि काफे दिन से लगे हुए अभी च्यार दिन के आम रणा अंचन पे भी उबेटे दे मैंने पिछे बाइदुसें चोटालाजी हमारे यादव संप द्रमशाला में आए थे मैंने उनके सामने भी अमारी दिमांड रखी दी कि हमारी दिमांड है कि जो मेंद्रगड जिला ताकि मेंद्र जिला स्थितों में आसके और उन्होंने इस चीज के लिए हमें यह आश्वासन दिया है कि जब अपनी चरकार बनेगी तो आपकी समासया का हम समाधान करेंगे और जो यह आमरन अंचन वाली बात है जो जिला मुखाले वाली यह हम सब साथियों को पता है कि इतनी जल्दी ओने वाला काम नहीं है तो मेरी तो सब साती जैसे कह रहे है कि भी दरना जारी रहेगा दरना जारी रखो लेकिन कोई ऐसा काम मत करो जो आमरन अंचन अगर आप टेकोगे लडाई कैसे लडोगे लडाई लडने के लिए ताकत चीए और उस ताकत के साथ लड और ब्रबढ दाननीवा यहां की जो सरकार है यह कूंगी बैरी सरकार है यहां के जो हमारे सथानी विदायक है जो मंत्री है इन्होंने कोई चीज पह नहीं तो अब तक वह यहांसे वोड लेकर के पहले भी बढे अब पिर बढ़के अब मंत्री भी हैं उनका फर्द बनता पहले दिन इनके से आके मिलते निश्जित तोर से रंग लाएगा ये और जिस तरी के से एक महिना बता रहे थे यहां पर दढ़ना चला और चार दिन अंशन और वो अंशन भी हमारे परदान राजवीर एक्सरपन सहाब ने इसलिए किया क्योंकि हम मुख्यमंत्री के समक्ष एक मांग पथर लेके गए झिलामूख्यालिक लिए और वहें पर हमारी बात नहीं सुनी इसलिए उन्होंने यह प्रसर के मात्यम से भी बताया था आपके लोगों के मात्यम सेौका लुग की तवियत खराब होई और उस तवियत के आज यहां पर पूरा परशासन एडी सी नाइब तशितार अगरा सारे लोग आए और वह एक आश्वास्त देख करके गए चेत्रवासियों को सभी लोगों को कि मैं सरकार के पास यह मांग पतर आपका पहुंचाऊंगा और जल्द से तो इसके विडिatsi से बिरसासन के जमीन का कबजा लेने में भारी दिक्क्त और ऌ सामना करना पड़ रहा है गुरूबार को हुए ऐसा ही जब जब गहारी पर्शाशन के पिलिस्व वजक्त के साथ यहां बनने वाले रिजनल सेने वाले यहां प्रशासन की जमीन का कबजा लेने पहुंचे तो इसके विरोध में ग्रामीर आखडे हुए SDM विजे मलिक के नित्रतों में गई अधिकारियों की टीम के साथ भारी जंख्या में पुलिस वल था हाला कि मौके पर पहुंचे प्रशासने का दिकारियों ने रिजनल सेनटर के निर्माड के लिए चुनित की गई जमीन पर जोएसी भी जलाकर निव भी काफी दूर तक खुद वाली थी मंत्री जी से दो बार तीन दो बार बुलाए गाओं के गणमान आदमी वहाँ पोचे मंत्री जी ने पहले दरजाते हैं उले उर रही आगे पूरी दन खड़ा गे दूसरी बात उनसे बताई अगर आप जो बात हुई उनसे अगर आप मुआओ जा जा जो और लिक्तम में न आप जालू करो ऐसे पूचल अर्जे मुआ जैक यह बोला अब तम तबर कोट में केस कर लिए अपना तो वहीं जो होगा होगा इतना बाइतम प्रवाइसला वात यह बात निया ना तो कोई इसी तरह बात लाने के बात नहीं उसके बात में नहीं कर दिए बैनों करी चाह आ वहीं गुरुवार को जचल अचानक पहुंचे जेजेपी प्रमुक दुशन चोटाला ने भी चाचा अबेश चोटाला के तंच पर पलाड़ खिया डूंचे जेजेपी आजहां के आजहां बना बना चुकी है और वहाही दिन दूर नहीं है जब उन्हें पार्टी से बाहर के रास्ता दिखाने वा ले खुद अपने फैसले पर पर पश्टाहेंगेक उन्होंगे साल 2019 में हर्याने के अंदर जेज़ेपी की सरकार बनने का दावा किया यहां उनका पहुंचने जेज़ेपी कारकरता उन्हें जोड़दार स्वाकत किया बाद में दुशन चोटाला गोश्यारा जजजर के पूर्व चेयर्मेन के मृत्वी पर शोग जताने के लिए करते थे कि यह 200-300 बालकों का टोल है अगर 200-300 बालक मिलके लाखों की बीड जीनत की दर्ती पर इकटी कर सकते हैं तो यह मान कर चलो फिर इस परदेश में परिवर्तन भी लेकर आएं और अमारे साथ तो एक्सपीरियेंस लोग भी है मैलाओं की भी एक ताकत है और युवा पर इन बच्चों का जोश उत्सा भी है और इनकी प्रोग्रेसिव सोच भी अर्याना प्रदेश के इंदर एक परिवर्तन लेकर आएगा हमारा तो यही देश्य है कि प्रदेश प्रगति के पत पर चाहिए और उसके लिए हम पूरे प्रदेश में के अलग लग संक्ठों के जो समाजिक और संक्ठनिक सोच रखने वाले लोग हैं उन्से भी संपर्क साधर है और उनकों भी सदिस्ता अभ्यान के दोरान अपने संक्ठन का इसावर नहीं रागा है कुर्षेत्र की कुर्षेत्र पुलिस शेत्र में बढ़ रहे अपराद और अवे धंदों को लेकर गम भीर है कुर्षेत्र पुलिस अदिक्षक सुरेंदर पाल सिंग ने आज पत्रकार वारता जानकरी देते हुए बताये कि पुलिस ने अलग अलग जगों पर लूट पार वहनी चोरी समयत अने एक संगीन अपराधिक वारतातों को अंजाम देने वाले ग्रहों के पांच लोगों को पकड़ लिया है SP ने बताया कि मामले की पुलिस श्यांच कर रही है अनने कई वारतातों या घटनाओं का भी आवरोपियों से लिंक हो सकता है SP ने बताया कि पुलिस कुर्षेत्र में नशा और अपराध मुक्त बनाने के अदेशे जिस जनता के सैयुक से मुस्तैद है SP ने दावा किया है कि वो छेत्र में शांती और कानून विवस्ता को लेकर पूनत अगम भी रहे अक्यूजड पकड़ा है जो शिटी एरिया में उने वार्धात की थी एक सुक्रिंदर कोरपत्री काबिल सिंग है जो गामडी गाम के रहने वाली है वो उनके बच्चे फोरण में रहते हैं तीन नौजमान लड़के जिसमें दो अंदर गए एक बार रेकी के लिए खड़ावा गन प्वेंट पे चोट मारके इन्होंने जुवेल्री और वो चीज लुटी थी उनके घर में जो कैस था वो अमारी CIO ने ट्रेप लगा के अभ में पुरुक्षितरा पुलिस की और इसके अलावा एक हनी ट्रेप के केस थे चार केस थे हमारी CIO ने पकड़े जिसमें अक्यूज पकड़े जा चुके हैं जो किसी लिफ्ट मांगते थे लेडी लिफ्ट मांगती थी उसके बाद वो गाड़ी या कोई लिफ्ट देता था इसके बाद आगे जाके इस बंदें को लूट लेते थे वह भी हमने पकड़े उसमें हमारी काफी रिकवरी हो चुकी है और इसी तरह है CIO ने एक स्नैचिंग का गाइंग पकड़ा है जो बैंक्से कोई पैसे निकालता था या कहीं टांजेक्शन के लिए कहीं जा रहा होता और भी खुलने की समावना है इसलिए कुरुक्षित्रा पुलीस के में काफी कामें भी प्रप्त की है इस तरह काफी अक्यूज स्नैचिंग वाले और इस तरह की वार्दात करने वाले हमने पकड़े है पानी पत के हलदाना बॉर्डर के पास हमाचल रोडवेज के रहोड डिपो में बस से ट्रक की टकर हो गई हासे में बस में सवार दो लोगों की मौत हो गई बस हमाचल से दिल्ली की तरफ चा रही थी समालका की हलदाना बॉर्डर के पास ट्रक ने बस ओवर टेक करके बस के सामने ब्रेक लगा दी और बस की ट्रक टक कर से हो गई हादसे में बस के कंड़क्टर राजसींग की मौके पर ही मौत हो गई और ड्राइवर जुग्दीस की रह तक ले जाते समय मौत हो गई मरता को पोस्टमार्टम के लिए एस्पताल की शिव ग्रह में रखवा कर जान शुरू कर दी है ट्रक चालक को छोड़ कर मौके से फरार हो गया तोहाना की मनोहर सरकार ने अस्पतालों में सक्छ वातावरन मौहिया करवाने के लिए सवी अस्पतालों में हर्वल पार्क बनाने और देखरेक के लिए करमचारी मौहिया करवा दिया है नागरेख अस्पताल में आदा एक कर से अधिक जगह में हर्वल पार्क बनाकर उसमें दो दर्जन से अधिक तरह के पौधी लगाए जाएगे पार्क में नीम गलोय, राम तुलसी, श्याम तुलसी, अलो वीरज जैसे कई पौधी लगाए जाएगे एजमो डौक्टर सतीश वर्ग ने बताये कि स्वास्ते विवाग के आदेश अनुसार परदेश के हर इस्पताल में हर्वल पार्क बनाने के लिए आदेश प्राप्त हुए थे इसके आने से हमारे को काफी साइजोग मिला है और यह काफी इंट्रेस्ट लेकर इसको डिवल्पी करना है तो सर किस तरह है पौधी यह लगाएगें सर इसमें बताएंगे के जैसे अलोवेरा है राम और शाम तुलसी है मरुआ है और लेमन ग्रास है कड़ी पता है आमला है पावर ग्रेड है ऐसी कही तरह कि तरह कि इसक पूरी होती है वहीं जीन फरेड कला गाउं में पिछले चार महीने से बज़ुर्गों विद्वाओं को पैंसन नहीं मिली है गुर्वार को फरेड कला गाउं के 60 बज़ुर्गों और विद्वा महीनाएं डीसे काराले पहुंची और उन्होंने डीसी के समक्ष अपनी पैंसन चेक करवाई तो उनकी पैंसन आई हुई है जब यह बात डग करमी को बोली जाती है तो वो कहता है कि नहीं है मेरे पास पैसे जहां जाना है जाओ और जहां शिकायत करने हैं करो वे पैंसन नहीं देगा विद्वाओं चंद्र ने कहाए कि उसका पती कुछ साल पहल दूसरी पैंसन दो रहे हैं यह गाओं में पोष्ट वीच में है और पोष्ट वीच वाड़ा बाढता नहीं क्या कहता है कि जो कुछ करना करले जहां जाना जाओ जो कहता हुए नोको पैसे नहीं आए पैसे दारे हैं पैसे आज आरे है पैसे अगस्त लक्ती तो बैंड मेरे पास कोई पैसा नहीं है तिन चैर्वीन नहीं होगे जोन और जुलाई और अगस्त की देही थी वास यह कहता है पिर सुनी मिल रही है जाड़ जाना जाओ था मैं तो घर ना करें जाई हो अरके पूर्टर में निकल वाई तो वहां आई हुई थी तो पैंशन आई हुई ह पैंशन डाखनना के मैदम से वित्रित की जा रही है वहां कई गाउं में पैंशन वित्रित में समझें आई हुई है जैसे फरैन कला है फरैन खुरूद है करमगड है खरक बूरा है वहां जब डाखनना के उच्छादीकारियों से करनाल भी पता किया नर्वाना में पता किय तो उन्होंने बताया हमाने सोफ्ट वेर चेंज किया था और जो बाइमेट्रिक डिवाइस दी गई थी उसमें नेटवर्क की प्रोब्लम थी और नाइंटी परसेंट सोट आउट हमने कर दी है और उन्होंने आश्वासन दिया है वी दिने वीक हम ये पैंसन वित्रन का पुर मैंने बी पैंसे बात की है माणओ की पैंसन बांटने बांटने से संब् Jess深 बाइब चाहित नहीं है आपकी बार भी ठीक नहीं निया प्ड़हार करते हो कि उसने उस के बारे मरताया जो दो तeredता है वो गाउन में पॉर्टी बाजी की वजह से ज्यादा जो टाप लैंब लगा रहे हैं इतनी बात नहीं है दुर्ववार के इसी बात नहीं है कुछ लोग सवेरे 6 बजे भी आ जाते हैं शाम को 7-8 बजे भी आ जाते हैं उस टेम में थोड़ा सा हो कह देता हूं उसके बावजुद भी मैंने उसको परसनल रिक्वेस्ट की है भै आप अपना वेभार ठीक कीजिए पूरे में नमेक अपतर पेंसन बितरने का काम करना होता है उसको थोड़ा समाथ सिवा के इसाब सिभी कीजिए बढ़ते हैं के बाद कनीना की कनीना के बिजली बोर्ड में बिजली अधिकारियों ने सरपंचो के साथ मीटिंग कर लोगों को बिजली बोर्ड की व्याज माफी यूजना के तहरे तो उसका फायदा उठाने के वारे में जानकारी देते हुए संजीब चौपडा ने बढ़ाये कि आज हमने यहां मीटिंग का एजिन किया है उसमें हमारी यूनियन के बहुती सीनियर पदादी कारियों का बहुत युगदान रहा हमारे स्टाफ के जितने भी लोग हैं उन्होंने सभी घरों में चार पांच वार जाकर उन लोगों को ब सब्सक्राइब करने में हमारे दफ्तर सुब्सक्राइब लोग रात को भी आएगा विल पर लेंगे आने वाली छुटियां जो हैं सेड़े संडें उन में भी हम पूरा दफ्तर खोल के रखेंगे रात को हमें 11 दे सक बैठ बैठना पड़े किसी भी कंजुमर को वापस नही आसपास के गाउं के सरपंचन को बलाया और हमारे बीच हमारे एसी साहब नमीन बरमाजी भी है एक्सियल साहब सभी हमारे करमचारी साथी भी मौजूर है आज का जो मुख्य उदेश्य था कि जो हमारी स्कीम के केवल चार पास दिन ही और रह गया 31 दिसंबर तक की स्कीम है और हम चाहते थे कि हमने जितनी हमारे स्टाफ ने मेहनत की है वगर ये बटा आए है सर्पंच को सभी को लिस्टें दे आये हैं कि आपके गाउं में इतने अभी डिफॉल्टर बचे हुए हैं तो हमारा उदेश्य यही है कि आज किसी परकार इस मीटिंग में अगर हम यह जोगदान दे सकें कि हम अपने हमारे सर्पंच के माध्यम से सभी गाउं में है मेनत की तो हम चाहते हैं कि इसी परकार की मेहनत और सभी लोग भी करें लाल मिरसाथ इस बिलेटिन में इतना ही खबरों के सिल्जल अलगाता जारी है नमस्कार